हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर muthoot finance के बारे में। इस कंपनी के अंदर एक धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है, उससे रिलेटेड यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एंड यहाँ पर इस कंपनी के अंदर हम किस तरीके से परफॉर्मेंस अभी रख सकते हैं वो यहाँ पर हम जानकारी देख लेते हैं। देखिए, muthoot finance का शेयर अगर आपके पास हो तो ये अपडेट आपके लिए काफ़ी अच्छे फ़ायदेमंद रहेंगे, क्योंकि कंपनी एक आगे बढ़ने के कोशिश में नज़र आती है। जो इसके अंदर अपडेट आ रहे हैं वो आपको बताएंगे कि कंपनी का क्या यहाँ पर अगला परफॉर्मेंस रह सकता है, वो आप यहाँ पर देखकर पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। मैं आपको कुछ पॉइंट बता रहा हूँ जो आपको हर वक्त बेनिफिट इस कंपनी में देते हुए नज़र आएंगे। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं कि muthoot finance के अंदर हमें नॉर्मल परफॉर्मेंस पिछले कुछ दिनों से देखने को मिला है एंड पाँच दिनों के अंदर इसने दो परसेंट एंड पिछले एक महीने से चार परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया है। न्यूज़ क्या है देखिए, इस कंपनी में जो यहाँ पर तीन सौ करोड़ के जो यहाँ पर देखिए डिबेंचर है नॉन कन्वर्टेबल वो यहाँ पर इशू किए जा रहे हैं। आपको बता दूं कि ये जो डिबेंचर से पैसा रेज किया जा रहा है वो किस लिए है, तो कंपनी ने पिछले ही कुछ अपडेट में न्यू ब्रांचेस ओपन करने के बारे में आरबीआई से परमिशन मांगी थी, आपने देखा होगा और आपने वो न्यूज़ को यहाँ पर अच्छे से समझा भी होगा। मैंने कवर अप किया था उस न्यूज़ को। और आपको बता दूं ये सभी जो पैसा होता है अलग-अलग कोई ना कोई चीज़ें कंपनी के अंदर डेवलपमेंट के लिए बाहर से पैसा कलेक्ट कर कर अपने बिजनेस को एक्सपांड करने की तैयारी कंपनी की होती है। कोई कर्जा नहीं लेते हुए डिबेंचर से लोन कलेक्ट किया जाता है, यानी कि सॉरी पैसा कलेक्ट किया जाता है और अच्छे से इसका यूज़ कर कर कंपनी अपने फ्यूचर के जो यहाँ पर प्लान गोल्स जो होते हैं वो अचीव करने की प्रोसेस पूरी कर लेती है। अभी यहाँ पर मैं पॉइंट टू पॉइंट बताता हूँ क्या है इसके डिटेल्स, देख सकते हैं। The issue offer attractive rate of return seven point seven five. अभी क्या होगा देखिए, बहुत से लोगों को यहाँ पर पैसे के ऊपर रिटर्न चाहिए होता है। सिक्योर लोग यहाँ पर क्या करते हैं, यानी कि अपना पैसा वेस्ट ना हो, कहीं पर कम ना हो जाए हमारे पास की जो भी यहाँ पर लिक्विडिटी या पैसा है उसको क्या करते हैं, एफडी में निवेश करते हैं। एफडी में मिल रहा है कितना, पाँच साढ़े पाँच छः परसेंट के करीब ही है। और यहाँ पर मिल रहा है कितना देखिए तो सेवन पॉइंट सेवन फाइव, और वो भी ज़बरदस्त जो डिबेंचर खरीद कर। आप बोलेंगे सर ये सेवन पॉइंट सेवन एक दो परसेंट से तो फ़र्क है। देखिए फ़र्क कब आता है, जब इंटरेस्ट आप यहाँ पर किसी बैंक में निवेश करेंगे, अपना एफडी बनाएंगे या यहाँ पर डिबेंचर में, उसके अंदर आपको डिफरेंट जो देखने को मिल रहा है उसके अंदर जब आपके पास यहाँ पर एक करोड़ रुपीज़ है, यहाँ पर मैं एग्जांपल कहता हूँ कि एक करोड़ रुपीज़ आपके पास है और उसके ऊपर आपको एक टका भी बढ़ गया तो एक लाख रुपया बढ़ जाता है। तो ऐसी चीज़ है, इसलिए लोग जिधर ज़्यादा रिटर्न का रेट होता है उधर भागते हैं। देखिए 7.75 से लेकर 8.25 इन्होंने यहाँ पर रिटेल एंड जो भी यहाँ पर investors है दूसरे उनको किया है एच एन आई investors के लिए। बहुत अच्छी बात है। और ये रिटर्न का रेट इंक्रीज भी किया है 0.25 से, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, indicating high degree of safety the propose non convertible debenture. अभी क्या होता है, डिबेंचर को कोई कोई क्या कहता है कि वहाँ पर कंपनी में गड़बड़ है, कंपनी अच्छी नहीं है तो हम निवेश नहीं करेंगे। बट इसको रेटिंग कैसे दी गई है इस डिबेंचर को, ए ए प्लस की। मीन्स आप इसकी एबिलिटी समझ सकते हैं कि कंपनी का गुडविल कितना अच्छा है मार्केट में। ये चीज़ें देखिए जो आपको कंपनी के बारे में बताएंगे और कंपनी से रिलेटेड भी पता चलेगा। एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं और नेक्स्ट पॉइंट में this issue of the secure debenture non convertible debenture will be open to subscription starting November 28 2022 till December 19 2022। ये एक बड़ा अपडेट है जो अप्लाई करना चाहते हो उन सभी के लिए। यहाँ पर आप डिबेंचर के बारे में डिटेल देखना चाहते हो तो वो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ। देखिए ये पूरे डिबेंचर के डिटेल्स है, इसके अंदर कैसा फंड रेज हो रहा है, क्या इसकी इशू प्राइस है, सब कुछ। और ये लिमिट कितनी देखिए 300 करोड़ की। और वही बात हम यहाँ पर समझ रहे हैं कि ये जो भी muthoot finance company debenture issue कर रही है उसके अंदर ओनली 300 करोड़ के ही रहेंगे डिबेंचर, जिससे कंपनी पैसा कलेक्ट करने वाली है। बहुत कुछ बेनिफिट्स है देखिए इसके अंदर। और ये जो भी यहाँ पर निवेश कर रहे हैं उनको तो मिलेगा डिबेंचर के अंदर, और साथ ही कंपनी के शेयर होल्डर के लिए भी अच्छी बात है। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी में क्या हो रहा है। एंड हम यहाँ पर जैसे देख रहे हैं कि पिछले काफ़ी समय से स्टॉक एक ब्रेक आउट करने के पीछे है बिल्कुल ही, बट इसके अंदर क्या है देखिए, ये जो ग्यारह सौ रुपये का लेवल है ना, ये पिछले छः महीने से कितने बार क्रॉस किया देखिए, एक दो तीन बार क्रॉस कर कर फिर से वापस आया है। ये स्टॉक ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर नहीं पा रहा है, जो यहाँ पर इसके इम्पैक्ट हमें यहाँ पर बहुत से लोगों को झेलने पड़ रहे हैं। आप देख रहे हैं कि इसके अंदर निवेश किया गया क्योंकि इसका वैल्यूएशन अच्छा है बोलकर हमने निवेश किया, बट कंपनी की सिचुएशन बहुत ही यहाँ पर आ, मैं आपको कहूँगा कि अच्छी नहीं है रिटर्न के मामले में। फंडामेंटल बहुत कुछ अच्छे बट पैसा नहीं बन रहा ना। यहाँ पर हम पैसे निवेश कर कर क्या करना चाहते हैं, हमें रिटर्न चाहिए। एक साल पहले किसी ने निवेश किया हो तो आज वो भी 25% लॉस में है, यानी कि एक लाख पर पच्चीस हज़ार लॉस में चले गया। कोई भी निवेश रहने दो, और वो यहाँ पर ऐसे वर्स्ट सिचुएशन में और भी मार्केट करेक्ट हुआ तो फिर और भी नीचे। तो क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पर पैसे बन नहीं पा रहे, तो आप यहाँ पर लॉस में हो, मैं कहूँगा लॉस में ज़्यादा हो तो आप यहाँ पर होल्ड करना। आप अच्छे तेज़ी से रिटर्न कमाना चाहते हैं तो दूसरे स्टॉक आपके लिए अवेलेबल है। मैंने पहले भी कहा कि आपको उस कंपनी के अंदर थोड़ा भी क्वेरीज रही, मैं जानकारी तो सब बता रहा हूँ, आपको क्वेरीज रही तो आप बिल्कुल उसको निगलेक्ट कर कर आगे बढ़ सकते हैं। दस हज़ार से ज़्यादा कंपनीज है हमारे यहाँ, हम उसके बारे में देखेंगे। तो आई होप, मुझे लग रहा है कि आप समझ रहे हैं मैं क्या चीज़ें बता रहा हूँ। देखिए, पैसा बनना चाहिए। अभी यहाँ पर आपकी कैपेसिटी है चार पाँच साल रख सकते हैं तो आगे ज़रूर बढ़िए, इसमें कोई डाउट नहीं है। थोड़ा सिचुएशंस अभी कंपनी इंप्रूव कर रही है लगातार अपनी ब्रांचेस वगैरह यहाँ पर बढ़ाकर, ये बात आप देख सकते हैं। जो लोग इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं उनके माइंड में ज़रूर कंपनी के बारे में का सभी डिटेल्स मैंने प्रेजेंट किया, आप समझ सकते हैं सभी चीज़ों को। वीडियो में कोई पॉइंट मिस हुआ या आप चाहते हैं मुझे यहाँ पर पूछना तो पूछिए, मैं आपको बताऊंगा। एंड दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, क्या होगा बहुत से निवेशक को पता चलेगा क्या हो रहा है कंपनी में। Thank you so much. आप कमेंट में बताइए, मैं उस पर आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you.